नमस्का दोस्तों फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे ATS चैनल में Amazon की एक निव अपडेट के साथ अपडेट है कि Amazon ने अपकमिंग इवेंट्स की डेट रिलीज कर दी है और इस इवेंट्स का नाम है Amazon Small Business Day तो चलिए दोस्तों इस इवेंट्स के बारे में जान लेते हैं इसमें क्या benefits मिलने वाले हैं और हमें किस तरह से इसको follow-up करना चाहिए इवेंट्स के बारे में जानने से पहले आप से छोटी चीरोकर्ष्ट प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को on करके all पर किलिक कर लीजे ताकि हमारे सारे आने वाड़े वीडियोज की information आपको मिल जाए यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूंगा कि कल मैंने एक new update के बारे में और बताया था जिसका नाम था country of origin यह आपकी business listing में update होती है इसके भी काफी बहुत अच्छे benefits हैं अगर आप इसको अपडेट नहीं करते हैं तो काफी आपको loss भी उठाना पड़ेगा उस particular AI sign से तो अगर आप इस update के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसको click करके और इस update के बारे में जान सकते हैं यह मेरा first beat आपको top पर ही दिख जाएगा Amazon Small Business क्या है इसके बारे में जान लेते हैं बेसिकलिए अगर आपको बता दें तो यह second edition है Amazon का जिसने जो event रिलीज हुआ है और यह इसकी जो date है 12 December और रिलीज कर यह लाइब होगा यह और इसमें आपको क्या-क्या benefits मिलने वाले हैं मैं आपको बता देता हूँ इसमें अगर आप इसी event के duration आप अपनी sales को कफी अच्छे से increase कर सकते हैं बूस्ट कर सकते हैं कौन-कौन से point पर बूस्ट करेंगे जैसे आप जो चीज़ें आपको maintain करके रखनी है प्राइसिंग को आप ज्यादा से ज्यादा flexible रखिए buy box के लिए और मैं तो कहूंगा कि आप auto pricing को use कीजिए coupons create कीजिए coupons create करने के लिए में लिंक आपको description में दे दूँगा और यहां पर आप advertising भी कर सकते हैं अच्छे से leverage sponsored product and increase discoverability of your product to use sponsored product यानि आप होँपे ऐसे product जो discoverability के वाले product हैं उन पर आप sponsored चलाके उसको boost कर सकते हैं ठीक है तो यह update है और बारहतारी को यह होने वाली है 12 December को तो इस event के दौरान आप ready रहिए और इस event का आप अच्छे से इसका benefit लिए Thank you दोस्तो